चीन के द्वारा दक्षिणी चीन सागर को अपनी जागीर माना जाता है और जागीर की सुरक्षा करने के लिए वो किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार है। हाल ही में यूएस के डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस में एक रिपोर्ट पर चर्चा की गई जिसमें ये कहा गया कि चीन की नेवी एक सुपर पावर के रूप में डेवलप हो रही है। 1990 के बाद से चीन के द्वारा लगातार प्रयास किए जा रहे थे अपनी नेवी के आधुनिकीकरण के लिए और फाइनली ईस्ट एशिया में कोई भी कंट्री उनके सामने नहीं ठहरती है और 2025 और 2030 तक के उनके जो लक्ष्य है यदि वो अचीव होते हैं तो पूरे वर्ल्ड में एक सुपर पावर के रूप में वो उभर सकते हैं। अभी हाल ही में देखिए उन्होंने अपनी शक्ति का प्रदर्शन किया है और यूएस की नेवी को एक चुनौती जो है दी गई है। दरअसल हुआ क्या है, Chinese Navy stimulates attack on US Navy warship in South China Sea. दरअसल Chinese Navy ने एक अटैक को स्टिमुलेट किया अमेरिकन नेवी के टास्क ग्रुप पे और ये हुआ दिसंबर 21 को। लेकिन दरअसल अब फाइनली जाके वो वीडियो रिलीज हुई है और एक साउथ चाइना कमीशन था इन्वेस्टिगेशन के लिए, उनके द्वारा से कंफर्म किया गया है। तो अब ये जो न्यूज़ है ये समाचारों में दिखाई दे रही है। और सेम दिन, बुरा दिन था उस दिन यूएस के लिए, चाइना का जो J-11 Fighter Jet था उन्होंने इंटरसेप्ट किया यूएस एयर फोर्स का RC 135 surveillance aircraft. देखिए माना जा रहा है कि चीन का जो साउथ चाइना सी के अंदर एक अभ्यास चल रहा था उस अभ्यास की सर्विलेंस ही जो है इसके द्वारा की जा रही थी rc 135 के द्वारा, और ये जो है चाइनीज J-11 Fighter के द्वारा इंटरसेप्ट कर दिया गया। चीन का कहना यह है कि उन्होंने जो भी किया है वो लीगल किया है और इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के अनुरूप किया है। और यूएस की तरफ से अभी कोई स्टेटमेंट तो नहीं आई थी जब तक मैंने ये वीडियो जो है बनाई है। अब देखिए ये पहली बार नहीं है। अगर हम यहाँ पर सितंबर 1 2022 के न्यूज़ पर नजर डालें तो ताइवान की तरफ से वार्न किया गया था कि चाइना रिपीटेडली स्टिमुलेटेड अटैक कर रहा है us warships पर। अब ये जो स्टिमुलेटेड अटैक्स होते हैं ये एक्चुअली के पूरे, अ, मतलब प्रॉपर वॉर, वॉर अटैक्स नहीं होते। आप ये कह सकते हैं कि एक तरीके का जब अभ्यास किया जा रहा है तो चेतावनी देकर छोड़ दिया जाता है और ए-, जिसके ऊपर ये स्टिमुलेटेड अटैक किया गया है देखिए उसके लिए तो ठीक बात नहीं है, जिसने किया है उनकी एक रियल टाइम की एक्सरसाइज यहाँ पर बेसिकली हो जाती है। ठीक है, तो चाइना का देखिए साउथ चाइना सी पर जो अग्रेशन था वो बढ़ता जा रहा है और वो अपनी मसल पावर रिफ्लेक्ट करने से चूकते नहीं है। हाल ही में ताइवान को लेकर भी उनका स्टांस था वो स्ट्रांग होता जा रहा है और ताइवान स्ट्रेट के पास बहुत सारी आप कह सकते हैं नेवल, आर्मी और एयरफोर्स की एक्सरसाइज वो टाइम टू टाइम कर रहे हैं।
यहाँ पर एक ट्वीट आप देख सकते हैं, अ, साउथ चाइना जो कमीशन एक बैठा था बेसिकली उनके द्वारा कि यूएस मिलिट्री का एक R C one thirty five P three P eight A one E three G जो कि क्लार्क एयरबेस और कैडा एयरबेस से ऑपरेट कर रहे थे, वो साउथ चाइना सी और साउथ ऑफ ताइवान स्ट्रेट पर उनका जो लोकेशन था दिसंबर 2021 को वो बताया गया है। ये आप जो है यहाँ पर लोकेशन देख सकते हैं। तो नैन्सी पेलोसी की विजिट हो और उस टाइम पर लाइव फायर जो है एक्सरसाइज की गई हो चाइना के द्वारा, या हाल ही में ये जो न्यूज़ निकल कर आई है कहीं ना कहीं चीन की तरफ से सीधे सीधे चुनौती है यूएस के लिए। और यूएस की अपनी खुद की जो एक रिपोर्ट है वो इस बात को स्वीकार भी कर रही है। उस रिपोर्ट को भी हम जो है, जो है अपनी वीडियो के एंड में देखेंगे। यहाँ पर देखिए दिसंबर 2021 को जो कुछ भी हुआ इसमें जो महत्वपूर्ण बात थी जिस पे दुनिया का ध्यान नहीं जा रहा है वो ये थी कि चाइना एक साथ दो अलग जगह पर बहुत बड़े लेवल की एक्सरसाइज को अंजाम दे रहा था। यानी कि उनके पास वो कैपेबिलिटी आ गई है कि एयरक्राफ्ट करियर को लेकर दो डिस्टेंट जगहों पर साइमल्टेनियसली वो जो है अगर वॉर की सिचुएशन आती है तो काम कर सकते हैं। इसी चीज को देखिए यहाँ पर एक ट्वीट के द्वारा बताया गया है कि worth noting both carriers C V sixteen Liaoning और C V Shandong are at sea drills training at the same time. South China Sea की ये सैटेलाइट इमेजेस यहाँ दिखाई गई। इस बात का क्या मतलब है? सीधा सा मतलब है कि दरअसल पीएलएएन की जो अनोदर एक करियर टास्क ग्रुप था वो भी जो है एक लार्ज स्केल की एक्सरसाइज कर रहा था। कहाँ पर? फिलीपींस सी पर। तो एक तो साउथ चाइना सी में और दूसरा फिलीपींस सी में। ताइवान का बार-बार ये कहना है कि चीन की तरफ से पूरी कोशिश की जाती है कि साउथ चाइना सी में अगर कल को वॉर की सिचुएशन होती है तो ताइवान को एड देने के लिए कोई भी अगर फॉरेन हेल्प आएगी तो उसको जो रोकना है उसको अभी से ही प्रिपेयर करके रखना है। तो अभी भी अगर कोई भी फॉरेन कंट्री का वहाँ पे वेसल या शिप या एयरक्राफ्ट या कुछ भी दिखाई देता है तो उसको रोकने की पूरी कोशिश करते हैं और ऐसा उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के साथ भी किया हुआ है। यहाँ पे देखिए इनकी जो एबिलिटी है कि simultaneously large scale career options को दो डिफरेंट लोकेशंस पे कर सके, बहुत सिग्निफिकेंट वन है, क्योंकि अब वो जो अपना एक आउट ऑफ एरिया ऑपरेशंस के बारे में बात करते हैं ये उसका एक कॉन्सेप्ट का पार्ट बन चुका है। यानी कि दूर जाकर भी जो एयरक्राफ्ट करियर्स हैं उनके साथ किस तरीके से ऑपरेशंस हैंडल किए जा सकते हैं, और ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये साउथ चाइना सी का एक मैप है। लोकेशन पे थोड़ा सा ध्यान दीजिए, ठीक है। चीन आपको दिखाई दे रहा है, वियतनाम है, मलेशिया है, यहाँ पे ब्रुनेई है, इसके बाद आप देखेंगे तो फिलीपींस है एंड ताइवान है। और सारी कंट्रीज के बीच में कहीं ना कहीं साउथ चाइना सी को लेकर जो है विवाद देखने को मिलता है। क्यों मिलता है?
चीन ने कहा भाई एक है नाइन डैश लाइन, वो जो नाइन डैश लाइन है उसके अंदर जितना भी एरिया आता है वो सारा एरिया है हमारा। उन्होंने कह दिया उनकी जो क्लेम लाइन है the so called nine dash line, वो दरअसल जो बाकी कंट्रीज है उनका जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन आता है उसमें कहीं ना कहीं सेंध मारती है। देखिए फिलीपींस का अपना एक ईईजेड है, ताइवान का भी होगा, वियतनाम का भी होगा, ब्रुनेई का होगा, मलेशिया का होगा, करेक्ट है। ईईजेड के अंदर हर कंट्री को बहुत एक्सक्लूसिव राइट मिले होते हैं, तो इन राइट पर सीधे सीधे सेंध है अगर चाइना कहता है कि साउथ चाइना सी का नाइन डैश वाला लाइन का जो पूरा एरिया है वो हमारा है। इसके अलावा कुछ आइलैंड भी इस एरिया में पड़ते हैं जिनकी अपनी स्ट्रैटेजिक इंपॉर्टेंस है, वो आइलैंड भी डिस्प्यूटेड है क्योंकि जो कंट्रीज है वो अपना टेरिटोरियल क्लेम करती है और चीन अपना करता है। कुछ नाम आपको पता होना चाहिए, स्कारबोरो शोलास, ठीक है, पार्सल आइलैंड, स्प्रैटली आइलैंड, इसी पे विटसन रीफ है, ये कुछ आते हैं। और आप देखेंगे जो स्कारबोरो शोलास है यहाँ पर तो फिलीपींस अपना जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है उसका क्लेम भी करता है। अगर हम देखें तो साउथ चाइना सी का जो एरिया है लगभग थ्री मिलियन स्क्वायर मीटर का है। अब इसके पीछे चीन इतना पागल क्यों है? सबसे पहली बात तो देखिए ट्रेड जो है पांच ट्रिलियन का जो शिप ऑन ट्रेड होता है वो यहीं से पास करता है एक साल में। दूसरा माना जाता है कि बहुत सारा ऑयल और गैस जो भी अनएक्सप्लोइटेड है, जिसका भी खनन नहीं हुआ है, वो यहाँ पर है। और जो दरअसल ये पूरा सी बेड है यहाँ पर बहुत सारे क्या हैं, मिनरल्स के एक कंपोजिट्स होते हैं वो भी यहाँ पर है, लेकिन ऑयल और गैस के अनएक्सप्लोइटेड रिजर्व्स यहाँ पे है, ये देखिए जो है माना जाता है। अब देखिए बीजिंग क्लेम करता है साउथ चाइना सी पर क्या कहकर कि हमारी सॉवरेन टेरिटरी है, वो तो अरुणाचल प्रदेश को भी अपना ही कहते हैं, है ना। और लार्जली यहाँ पर वो मिलिट्री ड्रिल्स जो है कंडक्ट करते रहते हैं। इसके अलावा चाइना ने कंस्ट्रक्शन भी किया है, यहाँ पे एक मैन मेड आइलैंड जो है इस रीजन में उन्होंने बना दिया है। यहाँ पे आप इस आइलैंड की पिक्चर देख सकते हैं, ये मैन मेड द्वीप है। पिक्चर जो है ये दरअसल अक्टूबर पच्चीस की है और ये स्प्रैटली आइलैंड पर जो मैंने अभी आपको दिखाया था। इस तरह की कंस्ट्रक्शन चीन के अपने क्लेम को पुश देने के लिए की जा रही है और धीरे-धीरे ये जितनी भी आउटपोस्ट हैं इनका मिलिट्राइजेशन जो है चीन के द्वारा कर रहा है। पहले जमीन कब्जाओ, वहां पर कंस्ट्रक्शन करो, इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करो, देन वहां पे मिलिट्री को जो है ले जाओ ताकि टाइम पड़ने पर मूवमेंट आसान हो जाए। तो आप देखेंगे इंक्रीजिंगली मिलिट्राइज्ड होते जा रहे हैं ये सारे के सारे आउटपोस्ट, और ये चाइना का एक स्ट्रेटेजी है ताकि जो उसके एक्सपेंसिव टेरिटोरियल क्लेम्स है, ठीक है, उनको वो जो है मजबूत कर सके, भले ही कितना ही इंटरनेशनल विरोध हो रहा हो। सेम स्ट्रेटजी में ही जो पैरामिलिट्री वेसल्स हैं उनको दूसरों का जो फिशरीज जोन है, दूसरों का जो अपना एक एनर्जी रिसोर्सेज वाला जोन है वहां पर भेजना भी है। तो पैरामिलिट्री वेसल्स वो भेजते रहते हैं। अभी हमने देखा था इंडियन ओशन रीजन में तो वो जासूसी जहाज जो है बार बार भेज रहे हैं। अब यहाँ पर देखिए थोड़ा सा और क्लियर समझते हैं। ये जो ये चाइना आपको दिख रहा है, ये जो रेड कलर है वो बोलते हैं दिस इज आवर एरिया, ठीक है। अब आप देखेंगे यहाँ पे आता है पार्सल आइलैंड, तो इस पे चीन भी क्लेम करता है, वियतनाम भी क्लेम करता है, ताइवान भी क्लेम करता है। स्कॉर्बस शोलास की बात करें, चीन का क्लेम इस पे है, वियतनाम का क्लेम है, क्लेम है, फिलीपींस का क्लेम है। और स्पार्टले आइलैंड तो इतना ज्यादा डिस्प्यूटेड है, चीन का क्लेम है, वियतनाम का क्लेम है, मलेशिया भी क्लेम करता है, फिलीपींस भी क्लेम करता है, ताइवान भी क्लेम करता है। तो इन आइलैंड पर जो है पूरा का पूरा डिस्प्यूट चल रहा है, लेकिन वो अपने मैन मेड आइलैंड के कंस्ट्रक्शन के द्वारा एक हेड स्टार्ट ऑलरेडी जो है ले चुके हैं, जैसा कि आप पिक्चर में देख सकते हैं। इसी के साथ ही यूएस के जो ऑपरेशंस हैं साउथ चाइना सी में, उनकी इंटेंसिटी भी बढ़ गई है। ताइवान को लेकर यूएस की अपनी एक पॉलिसी है और चीन को वो काउंटर करना चाहते हैं। तो अभी आज अभी के दशकों में देखा जाए हाल फिलहाल में तो यूएस ने अपने सर्विलांस ऑपरेशंस भी यहाँ पर बढ़ा दिए। और देखिए मिलिट्री की एक टैक्टिक मानी जाती है, अगर कोई कंट्री किसी तरह की एक्सरसाइजेस कंडक्ट कर रही है तो उनको जो है देखा जाए ताकि पता चले किस तरह के उनके पास जो है वेपन्स हैं, किस तरह की कैपेबिलिटी उन्होंने डेवलप कर ली। और कहा जा रहा है यूएस कुछ ऐसा ही कर रहा था जब उसके ऊपर वो अटैक हो गया। तो यहाँ पर देखिए जुलाई 2020 में अमेरिका के दो निमिट्ज क्लास के एयरक्राफ्ट कैरियर, एक यूएस निमिट्ज था और दूसरा यूएसएस डोनाल्ड रीगन था, उन्होंने पहली बार एक ड्यूअल कैरियर एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट किया था यहाँ पे करीब छह सालों में। और मई में इसी साल में मैंने आपको बताया ना उन्होंने ऑस्ट्रेलिया को भी काउंटर किया है। तो देखिए एक ऑस्ट्रेलियन पी एट ए था जिसको डैमेज कर दिया गया था चीन के द्वारा जो काउंटर मेजर्स लॉन्च किए गए थे। किसके द्वारा? चाइना का जो J sixteen flanker fighter jet था, और ये बताया था ऑस्ट्रेलिया के डिफेंस डिपार्टमेंट ने। तो ये चीजें यहाँ पे क्लियर हुई। अब बात करते हैं उस रिपोर्ट की जो बेसिकली हमें एक कंपैरिजन दिखाएगी। आप देखेंगे कि US Navy की कैपेबिलिटीज को लेकर ये एक रिपोर्ट थी यहाँ पर, China naval modernisation, China naval modernisation implication for US navy capabilities, background and issue for the Congress, नवंबर 10 2022 की ये रिपोर्ट थी। इसमें दरअसल क्या बताया गया कि जो चाइना की नेवी है पूरे ईस्ट एशिया में तो लार्जेस्ट है ही, 15 से 20 के बीच में माना जाता है कि बैटल फोर्स शिप्स के नंबर के मामले में यूएस को भी सरपास कर दिया था 15 से 20 के अंदर में, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे बताया गया है कि डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस ये कहता है कि चाइना की जो नेवी है largest navy in the world है। अगर बात की जाए बैटल फोर्स की, उसके पास अप्रोक्सीमेटली 355 प्लेटफॉर्म्स है, जिसमें क्या क्या है, सरफेस कॉम्बैट्स है, सबमरीन्स है, एयरक्राफ्ट कैरियर्स है, ओशियन ऑनगोइंग एम्फीबियन शिप्स है, माइन वॉरफेयर शिप्स है, फ्लीट ऑक्सिलरीज है। और 2017 में चीन के द्वारा रशिया के एयरक्राफ्ट कैरियर का एकदम डुप्लीकेट कॉपी बना दिया गया था और उसके बाद से उन्होंने पीछे मुड़ के नहीं देखा है। अगर हम कंपेयर करें तो अगर US Navy के पास अभी 294 बैटल फोर्स है, 355 प्लेटफॉर्म्स टोटल मिला के 294 बैटल फोर्स यहाँ पे है। फाइनेंशियल ईयर 2021 के एंड में बोला गया था। और यहाँ पे ये बताया गया चीन अभी रुकने वाला और नहीं है, 2025 तक वो 420 शिप जो है बनाने की तैयारी कर रहे हैं और 2030 तक करीब 460 शिप बनाने की तैयारी कर रहे हैं। यहाँ पर बेसिकली बताया कि जिस तरीके से चाइना की नेवल शिप बिल्डिंग का पेस चल रहा है उसको काउंटर मेजर करना बहुत ज़रूरी है और वो बहुत चैलेंजिंग भी है। इसलिए यहाँ पर देखिए एक बजट दिया गया था यूएस के लिए ताकि वो भी अपनी नेवल शिप बिल्डिंग को जो है स्ट्रॉन्ग कर सके। इसी के साथ ही दोस्तों ये वीडियो समाप्त होता है। चलते चलते मैं आपको एक महत्वपूर्ण जानकारी दे देती हूँ। आप SuperCoaching प्लेटफॉर्म से जुड़ सकते हैं जहाँ पर आप अपनी UPSC की तैयारी को बेहद सहज ढंग से एक स्ट्रैटेजिक मैनर में कंप्लीट कर सकते हैं और फीस भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल है अगर आप देखेंगे कंपैरेटिवली। और साथ ही अगर आप मेरा जो फैकल्टी कोड है prachi C ये यूज़ करते हैं तो आपको फ़ी और ज़्यादा अफोर्डेबल पड़ती है। तो देखिए चीन की तो आप कह सकते हैं कि ये शैतानियां खत्म नहीं हो रही हैं और हमें हमेशा अपनी ही एक तैयारी करके रखनी पड़ेगी। एक नेशन के रूप में हमें इससे सीखना पड़ेगा कि हमें अपना कैपेसिटी बिल्डिंग कैसे करना है और आगे बढ़ना होगा। नए वर्ष के शुभकामनाओं के साथ आप सभी को मेरा नमस्कार, धन्यवाद, शुक्रिया, जय हिंद। मिलूंगी जल्द ही।